आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज शाम प्रदेश के सरपंचों से गाँव के विकास के मुद्दों पर चर्चा करेंगे। प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या दस हजार से ज्यादा हुई, इनमें से आधे स्वस्थ होकर अपने घरों को पहुँचे। केंद्र सरकार सुशासन के लिए अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी लागू करने पर दे रही है जोर, कहा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने। और प्रदेश के कई हिस्सों में आज भारी बारिश की संभावना। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रदेश के सरपंचों के साथ गाँव के विकास के मुद्दों पर चर्चा करेंगे। सरपंच जिले के एनआईसी केंद्र से मुख्यमंत्री श्री चौहान से बातचीत करेंगे। इस संबंध में मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कल कहा कि गाँव के विकास के लिए पंच परमेश्वर योजना को जमीनी स्तर पर लागू किया जाएगा। उन्होंने कहा कि सरकार द्वारा ग्राम पंचायतों में विकास कार्य कराने के लिए 1555 करोड़ रुपए की राशि जारी कर दी गई है। इससे ग्रामों में अधोसंरचना विकास, पेयजल व्यवस्था संबंधी कार्य कराए जाएँगे। इसी प्रकार अधोसंरचना विकास के अंतर्गत सीसी रोड, पक्की नाली, पुलिया निर्माण, बाउंड्री वॉल, पेयर ब्लॉक सड़क, एलईडी स्ट्रीट लाइट आदि कार्य हो सकेंगे। इससे पहले मुख्यमंत्री ने कल प्रवासी मजदूरों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की थी। राज्य में प्रवासी मजदूरों को उनकी कार्य कुशलता व दक्षता के आधार पर रोजगार मिल सके, इसके मकसद से श्रम विभाग ने रोजगार सेतु पोर्टल शुरू किया है। प्रदेश में अब तक एक करोड़ अट्ठाईस लाख तेरह हजार मीट्रिक टन गेहूँ का उपार्जन किया गया है। देवास, इंदौर और उज्जैन में उपार्जन चल रहा है। कुल पंद्रह लाख चौहत्तर हजार किसानों से गेहूँ उपार्जन किया गया है। यह जानकारी मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस ने कल मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को गेहूँ खरीदी और भंडारण को लेकर हुई समीक्षा बैठक में दी। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए विभिन्न जिलों में गेहूँ की खरीदी और भंडारण की जानकारी ली। इस दौरान मुख्यमंत्री ने कहा कि जिन जिलों में गेहूँ खरीदी का काम पूरा हो चुका है, वहाँ भंडारण के लिए जरूरी वेयरहाउस की व्यवस्था की जाए। उपार्जित गेहूँ एवं चना को बारिश से कहीं भी क्षति नहीं पहुँचना चाहिए। जिला कलेक्टर अपने कार्यक्षेत्र में इसके प्रतिदिन समीक्षा भी करें।
प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या दस हजार के पार हो गई है। हालांकि सुखद खबर यह है कि अब तक आधे से ज्यादा मरीज स्वस्थ होकर अपने घर लौट चुके हैं। राजधानी भोपाल में कल 78 नए कोरोना मरीज मिलने के साथ इनकी संख्या बढ़कर 2000 से ज्यादा हो गई है। इंदौर जिले में पिछले 24 घंटों के दौरान 41 नए मरीज मिलने से कोरोना संक्रमितों की संख्या 3922 तक पहुंच गई है। वहीं दो और मौतों के साथ कोविड 19 संक्रमण से अब तक एक मरीजों की मृत्यु हो चुकी है। जिले के विभिन्न अस्पतालों में 1141 कोरोना प्रभावितों का उपचार जारी है। 27 मरीजों के कोरोना संक्रमण के मुक्त होने के साथ ही अब तक 2618 मरीज स्वस्थ होकर घरों को लौट चुके हैं। भिंड जिले में कोरोना के चार नए मामले मिलने के बाद यहां इससे प्रभावितों की संख्या बढ़कर 110 पहुंच गई है। इसमें से चौवन ठीक होकर घर चले गए हैं। छप्पन पीड़ितों का इलाज चल रहा है। मुरैना में छह नए मरीज मिलने के बाद जिले में कुल मरीजों की संख्या 140 हो गई है। वहीं ग्रीन जोन में आए होशंगाबाद में 17 दिन बाद एक कोरोना संक्रमित केस सामने आया है। यहां भारतीय स्टेट बैंक के क्षेत्रीय शाखा प्रबंधक पीड़ित पाए गए हैं। कल उनकी रिपोर्ट आने के बाद बैंक को सैनिटाइज करने के बाद बंद कर दिया गया है। ग्वालियर में कल 345 सैंपल की रिपोर्ट आई। इनमें से पांच कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। जिले में दूध की दुकानें रात 9 बजे तक खोलने के आदेश हैं। ग्वालियर जिला कलेक्टर कौशलेंद्र विक्रम सिंह ने कोरोना को लेकर शहरवासियों को सतर्क रहने को कहा है। वहीं नरसिंहपुर के तेंदूखेड़ा कोविड केयर सेंटर से कोरोना के पांच मरीजों को स्वस्थ होने के बाद कल घर भेजा गया। मंदसौर में कल 50 कोरोना जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई। जिले में पंचानवे कोरोना मरीज हैं। इनमें से तिरासी स्वस्थ हो चुके हैं। उज्जैन में कल पांच लोग स्वस्थ होकर अपने घरों को गए। जिले में अब तक 617 कोरोना मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। ऊर्जा विभाग के प्रमुख सचिव संजय दुबे ने कल जबलपुर में जनरेटिंग तथा ट्रांसमिशन कंपनी के कामों की समीक्षा की। इस दौरान ऊर्जा सचिव ने घरेलू बिजली उपभोक्ताओं को 24 घंटे और कृषि उपभोक्ताओं को 10 घंटे लगातार बिजली देने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि पावर जनरेटिंग कंपनी ताप और जल विद्युत गृह की क्षमता का पूरा उपयोग कर बिजली उत्पादन करें और पावर ट्रांसमिशन कंपनी गुणवत्तापूर्ण वोल्टेज से निर्बाध बिजली आपूर्ति करे। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि सरकार प्रौद्योगिकी के अधिक इस्तेमाल पर ध्यान केंद्रित कर रही है, क्योंकि अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी लागू किए बिना सुशासन नहीं लाया जा सकता है। भारतीय जनता पार्टी की मध्य प्रदेश शाखा द्वारा आयोजित आभासी रैली में श्री गडकरी ने कहा कि वर्तमान नरेंद्र मोदी सरकार सुशासन पर अधिक ध्यान दे रही है और इसके लिए अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी तथा तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इसी वजह से सरकार ने कोरोना संकट के समय जनधन खातों में सीधे धनराशि अंतरित की। श्री गडकरी ने कहा कि पिछले एक वर्ष में सरकार ने देश को आत्मनिर्भर और सुदृढ़ बनाने के उपाय शुरू किए हैं। उज्जैन स्थित महाकालेश्वर मंदिर में प्री बुकिंग के माध्यम से दर्शनार्थियों के दर्शन का सिलसिला जारी है। पिछले दो दिनों में लगभग पांच हजार से अधिक दर्शनार्थियों ने दर्शन किए। मंदिर में कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए केंद्र और राज्य सरकार के दिशा निर्देशों और स्वास्थ्य विभाग के मानक परिचालन नियमों का पालन किया जा रहा है। वहीं नियमों का पालन करते हुए अमरकंटक में मां नर्मदा मंदिर आमजनों के लिए खोला गया। मंदिर में थर्मल स्क्रीनिंग, सोशल डिस्टेंसिंग बनाए रखने के लिए चूने से निशान और सैनिटाइजर के इंतजाम किए गए हैं। बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में सिस्टम बनने से प्रदेश के कई हिस्सों में आज बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र भोपाल के अनुसार आज इंदौर, उज्जैन, जबलपुर, भोपाल, होशंगाबाद और ग्वालियर संभागों में कहीं कहीं भारी बारिश की संभावना है। वहीं बीते 24 घंटों के दौरान भोपाल, उज्जैन, इंदौर संभागों के अलावा रीवा, शहडोल, ग्वालियर और जबलपुर संभागों के जिलों में कुछ स्थानों पर गरज चमक के साथ बौछारें पड़ी। अन्य स्थानों पर मौसम शुष्क रहा। इससे उमस भरी गर्मी महसूस की गई। राजधानी भोपाल तथा उसके आसपास के क्षेत्र में पिछले कुछ दिनों से मौसम एक सा बना हुआ है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई के स्कूल संचालकों के संघ ने मध्यप्रदेश हाईकोर्ट की इंदौर खंडपीठ में याचिका दायर कर राज्य सरकार के उस निर्णय को चुनौती दी है, जिसमें स्कूलों को सिर्फ ट्यूशन फीस लेने का आदेश दिया गया है। Association of unaided CBSE schools के अध्यक्ष की ओर से दायर याचिका में कहा गया है कि कोरोना काल में केवल ट्यूशन फीस ही लेने सहित अन्य प्रतिबंध लगाना सही नहीं है। खंडपीठ के जस्टिस एस सी शर्मा ने कल इस याचिका की सुनवाई करते हुए राज्य सरकार से अपना पक्ष रखने का निर्देश दिया। मामले की अगली सुनवाई सोमवार को होगी। इंदौर शहर में जिला प्रशासन ने कोरोना संक्रमण के प्रतिबंधित क्षेत्रों को छोड़कर अन्य सभी स्थानों पर आधार पंजीयन केंद्र शुरू करने की अनुमति दे दी है। इन आधार केंद्रों पर प्रतिबंधित जोन से आने वाले कर्मचारियों का प्रवेश प्रतिबंधित रहेगा। प्रत्येक पंजीयन के पश्चात बायोमेट्रिक मशीनों को अनिवार्य रूप से सैनिटाइज किया जाएगा।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा संचालित सत्र 2019-20 की प्रारंभिक शिक्षा में पत्रोपाधि पाठ्यक्रम डीएड नियमित प्रथम एवं द्वितीय वर्ष 2020 की परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि बढ़ाकर 21 जून कर दी गई है। अशोकनगर में आज सुबह से ही जिला मुख्यालय पर टिड्डी दल नगर में प्रवेश कर गया। करोड़ों की संख्या में टिड्डी घूम रहे हैं। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज शाम प्रदेश के सरपंचों से गाँव के विकास के मुद्दों पर चर्चा करेंगे। प्रदेश में कोरोना संक्रमितों की संख्या दस हजार से ज्यादा हुई, इनमें से आधे स्वस्थ होकर अपने घरों को पहुँचे। केंद्र सरकार सुशासन के लिए अत्याधुनिक प्रौद्योगिकी लागू करने पर दे रही है जोर, कहा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने। और प्रदेश के कई हिस्सों में आज भारी बारिश की संभावना। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी।